कि कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ मैं हूँ किसी के साथ, मेरा दिल किसी के साथ तो जो लोग उधर चले गए मानिवर उनका दिल हमारे साथ है भले वो किसी के साथ हो पेंसन जहां एक करम पुरानी पेंसन की बहाली की मांग हो रही है लाखो करमचारी सदक पर है और मांग करते हैं कि पुरानी पेंसन बहाल किया जाए इस सरकार ने पेंसन का बजट पांस दसमलो दो जीरो प्रतिसत से घटा कर पांट दसमलो जीरो चार प्रतिसत करने का काम किया आपने चंद पूंजी पतियों का 16 लाग करोन रुपए माफ किया ये इस देश की सच्चाई है आपने 16 लाग करोन रुपए पूंजी पतियों का माफ किया आपने 14 देश के प्रधान मंत्रियों ने जितना करजा लिया उससे दोगुना करजा अकेले आपकी सरकार ने लिया धन्यबाद मानिवर आपने बजट पर मुझे बोलने का मौका दिया मैं अपनी बात सुरू करना चाहूंगा मानिवर हमारे कुछ दोस्त जो कभी इधर हुआ करते थे अब वो उधर चले गए है उनके लिए चंद पंक्तियों से अपनी बात सुरू करूंगा कि कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ मैं हूं किसी के साथ मेरा दिल किसी के साथ तो जो लोग उधर चले गए मानिवर उनका दिल हमारे साथ है बहले वो किसी के साथ हो मानिवर इस बजट का बहुत धोल पीटा जा रहा है कि बड़ा क्रांतिकारी बड़ा अच्छा बजट बड़ा विक्सित भारत का बजट है ये बजट क्या है मानिवर पूरे देश को पता चलना चाहिए कि भारत माता की सेना रक्षा के लिए जो बजट आता है उस बजट में कटोती करने का काम किया गया 9.6% से घटा कर 9.4% किया गया भारत का अनदाता किसान जो अपने खून पसीने से देश को चलाने का काम करता है मानिवर उसका बजट क्रिशी का बजट 3.2% से घटा कर 3.15% किया गया स्वास्त का बजट हिंदुस्तान 144 करोन लोगों का देश से मानिवर लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि स्वास्त का बजट 1.97% से घटा कर 1.85% किया गया ट्रांस्पोर्ट का बजट 11.48% से घटा कर 11.28% किया गया पेंसन जहां एक तरफ पुरानी पेंसन की बहाली की मांग हो रही है लाखो करमचारी सलक पर है और मांग करते हैं कि पुरानी पेंसन बहाल किया जाए इस सरकार ने पेंसन का बजट 5.2.0% से घटा कर 5.0.04% करने का काम किया एनरजी का बजट 2.1.0% से घटा कर 1.4.2% करने का काम किया वैग्यानिक विभाग का बजट 2.7% से घटा कर 2.6% करने का काम किया फूर्ट सबसीडी का बजट 4.3.8% से घटा कर 4.2.5% करने का काम किया नौर्थीस्ट के विकास का बजट मनीपुर की तो चर्चा आपने नहीं की लेकिन नौर्थीस्ट के विकास का बजट आपने 0.13% से घटा कर 0.12% करने का काम किया सामाजिक कल्यान जिसमें आपका बिल्कुल यकीन नहीं है उसका भी बजट आपने घटाया 1.22% से घटा कर 1.17% करने का काम किया आपने फर्टिलाइजर का खात का बजट 3.88% से घटा कर 3.4% करने का काम किया और फूट सबसिडी आपने घटाने का काम किया ये है आपके विक्सित भारत के खोखले बजट की सचाई हर वर्ग को आपने चोट पहुचाने का काम किया मानवर आप कहते हैं आप दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता है अरे ये तो सच्चाई बताईए कि ये पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता किसके लिए है आप आपने चंद पूंजी पतियों का 16 लाग करोन रुपए माफ किया ये इस देश की सच्चाई है आपने 16 लाग करोन रुपए पूंजी पतियों का बाफ किया आपने 14 देश के प्रधान मंत्रियों ने जितना करजा लिया उससे दोगुना करजा अकेले आपकी सरकार ने लिया आपने 1500 लाग करोन रुपए करजा लेने का काम किया देश को करज में डुआने का काम किया मनवर मैं ब गुना करेंगे, आपने MSP दो गुना नहीं की, आपने किसानों की food subsidy काटने का काम किया, fertilizer subsidy काटने का काम किया, किरसी छेतर को देने वाले budget को कम खतम करने का काम किया, बेरोजगारों को उम्मीद थी, दस साल में आपने कहा था मानवर, बीस करोन नोकरियां देंगे, बीस करोन नोकरियां आपने नहीं दी, फिर नोजवानों ने कहा नोकरी दो, नोकरी दो, फिर आपने कहा पकोड़ा तलो, पकोड़ा तलो, फिर आपने कहा पान की दुकान लगा लो फिर आपने कहा चार साल की नौकरी कर लो सेना में चार साल की नौकरी मैं मानिवर आपके माध्यम से भारत के प्रधान मंत्री से बड़ी बिनमरता पूर्वक पूछना चाहता हूँ देश के प्रधान मंत्री को 73 साल की उमर में तीसरी बार प्रधान मंत्री बनना है लेकिन किसान का बेटा नौजवान सेना में चार साल की नौकरी करेगा ये भेदभाव क्यों है? मैं पूछना चाहता हूँ मैं पूछना चाहता हूँ मानिवर आपके महध्यम से इस सरकार से जानना चाहता हूँ अगली योजना क्या आएगी आपकी आप कह रहे हो इंटरंसिप योजना ट्रेनिंग योजना पांच हजार रुपए की ट्रेनिंग ले लो मनवर पांच हजार रुपए की ट्रेनिंग पांच सो बड़ी कमपनियों में आप देंगे मुझे भारत की सो कमपनिया आप बता दीजे जिसमें एक कमपनी में आप चार हजार ट्रेनी रख सकते हैं एक कमपनी बता दीजे जिसमें आप चार हजार प्रसिक्चू आप रख सकते हैं ट्रेनिंग के तौर पे ये भी आपका आंकडा सिर्फ एक जुमला है इसके अलामा कुछ नहीं है आज अब मुझे लगता है एक ही योजना बाकी रह गई है मानवर वो योजना है कि हमारी भारत की सरकार आदनी नरेंदर मोदी जी की सरकार अगली योजना लेके आएगी कि इस देश के नौजवानों को मुफ्त में पांच करोन काटोरा बाटा जाएगा भीक मांगो योजना भीक मांगो योजना लने का काम ये लोग करेंगे मानवर इस देश में आपने अर्थ बेवस्था को लेके कहा आप पांचवी बड़ी अर्थ बेवस्था हैं वो पांचवी बड़ी अर्थ बेवस् मानिवर मैं बड़ी बिनम्रता 집에 मैं बक्राइव से पूझता हूं कि या इस की अर्थविवस्था में रेरी पट्री वालों साथा नहीं जो 10 क्रोन रेरी पट्री वाले पूरे देश में इनका कोई मानिवर वहickers को टैक्स भरते हैं आपकी सरकार को तो भी फूटी आख से देखना नहीं चाहती हैं, आपने रेड़ी पट्रिवालों को कहा, अपने नाम के आगे नेम प्लेट लगाओ, अपने नाम के आगे नेम प्लेट लगाओ, हिंदूों की मुसल्मान, दलितों की पिछञे, आधिवासियों, क्या हो या बताओ, मैं करदा करेंदार नियुक्त अंवयंचे quasit कजा श्श् benefiting लोग जाता है का कर्जा आपने एक आजमी को दे रहा है लगवाएं अने इंप्लेट पुंजी पतितों को चिनों लगवार के रंप को काम हिसे मानिवर, एक सकुछ एक सक की एक सकुछ एक सकुछ एक honored और अवनरेबल मेंबर, and you are a senior person, Sanjay जी, you are a senior person. दारा परवा में आप काफी कुछ काई गए, फिगर्स के बारे में, बाकि तो, you can make your point, no difficulty about it. So the figures which you have given, you will have tough time in proving them, because these have been taken in stride, so all that will be deleted and we will, unless you have real, factually formed material, use a name, मानिवर मैं तो ये कहना चाह रहा था आपके माध्यम से कि इस तरह के काम देश के अंदर नहीं होने चाहिए भारत एक धर्म निर्पेक्च रास्टर है और हम जानते हैं अपनी सामाजिक वेवस्था में मैं जानता हूं इनके मन में दर्द होगा मानिवर अभी चुनाव हा रहे हैं ये उत्तर प्रदेश में तो वहाँ पर अगर कोई बोर्ड लगाएगा जाटाव धाबा एक सेकंड जाटाव धाबा कोई लगाएगा कोई अपने धाबे के आगे अगर बालमी की धाबा लिखेगा तो आप लोग उसके आखाने नहीं जाओगे मैं जानता हूँ आपकी मानसिक्ता आप वो लोग हैं जिन्होंने भारत के ततकालीन रास्टपती स्रीरामनाथ कोवित जी को प्रभु स्री राम के मंदिर के सिलन न्यास में नहीं बुलाया आप वो लोग हैं जिनोंने बौजूदा रास्टपती स्रीमती द्रोपदी मुर्मूजी को राम मंदिर के उधगाटन में नहीं बुलाया आप दलितों से, पिछडों से, आदिवासियों से, अल्व संककों से, मुसल्मानों से नफरत करने का काम करते हैं यह आपकी सच्चाई है, इसलिए नेम प्लेट मत लगवाईए, नेम प्लेट लगवाना है, तो जिनोंने देश की बैंकों को लूटा है, उनका नेम प्लेट लगवाईए और मानिवर, मैं आपके माद्यम से, इस सरकार से कहना चाहता हूँ, इनका बजट पढ़ रहा था, इनका बजट पढ़ रहा था मानिवर, जेलों को भी इनोंने कम बजट दिया, अरे जेल का बजट तो बढ़ा दीजे, तीन सो करों लुपे जेल का बजट, जेल का बजट कर दो अगला नंबर तो composers 10 Kenji पे तुमगा ठीक कर दो अगला नंबर तुम्हारा मिट्र सेंजगें बॉले नुटर सेथ चेंजे 06 पेंडी तीन्सो करोड धी और इनको जेल में आता है मनजर पूंड थायों बाइख एजिता के नियता जी से मांबु पर रोगा कि ये बहुत मार्मिक अपील है जेल का बज़र बढ़ाने के लिए और इस पर आप गोर फर्माईए धन्वासर ठीक है ने एक प्रस्ट भूमी में है मानिवार मानिवार इस देश में इन्होंने निया पालिकाओं के लिए जो बज़ट रखा वो नाकाफी है पांच करोन केसे पंडिंग है इस देश के अंदर और छे लाख लोगों को पूरे देश में जेलों में रखा गया है जिसमें करीब करीब 76% अंडर ट्रायल है इसका मत अकलब आपका मकसद न्याई दिलाना नहीं है आपका मकसद किसी मामले की सच्चाई तक पहुचना नहीं है आपका मकसद है पकल पकल के एक एक व्यक्ति को जेल में डालना आपने दिल्ली के मुक्खे मंतरी को जिनकी सुगर 36 बार 50 से नीचे जा चुकी है आपने दिल्ली क मुख्य मंत्री को पकड़ के जेल में डाल दिया नहीं मानुवर अब इनको बार-बार मौका मत दीजिए मुझे अपनी बाफ पूरी आपने दीजिए मुख्य मंत्री को पकड़ के जेल में डाल के रखा दिली के सिक्षा मंत्री को इन्होंने दो साल से जेल में रखा दिली के स्वास्त मंत्री को इन्होंने दो साल से जेल में रखा आप एक एक विपक्ष के नेता को पकड़ पकड़ के जेल में डालते हैं हेमन सुरेन को मुख् संजे रावत को जेल में रखा अनिल देसमुक को जेल में रखा सब को पकड़ पकड़ के आप जेल में रखते हैं बंगाल के तीन मंत्रियों को आपने पकड़ के जेल में रखा आपका मकसद ट्रायल कराना नहीं ने दिलाना नहीं आपका मकसद हम लोगों को पकड़ के जेल म डालोगे मैं आपसे कहना चाहता हूँ जितना जेल में डालोगे उतना गर्त में जाओगे जिस जिसने भी राजनीती की है उसका समापन हो गया है अभी 240 पे पहुंचे हो कल 24 पे पहुंचोगे इसके बाद दो पे भी आओगे मैं एक दो मिनिट और मैं बस कहके अपनी बात ख साइयों से भेदबाओ दलितों से भेदबाओ पिछणों से भेदबाओ और अब राज्यों से भेदबाओ राज्यों से भी भेदबाओ महिलाओं से भेदबाओ राज्यों से भेदबाओ क्या भेदबाओ की असर इन्हों ने दो लाख बतीस हजार करोन रुपए दो लाख 35,000 करोंड रुपए दिल्ली के लोगों ने सरकार के केंदरी खजाने में टैक्स के रूप में दिया GST और इंकम टैक्स के रूप में बदले में हमको कितना मिलता है जीरो 9 साल से आप दिल्ली को बजट नहीं देते पंजाब के लोगों बस मेरे में से काट लीजेगा सर एक दो मिनट काट लीजेगा पार्टी पार्टी के उसमें से काट लीजेगा पंजाब के लिए सर पंजाब का किसान अपना खून पसीना बहा के खेत में गेहूं पैदा करता है धान पैदा करता है आपने 8000 करोड उपे पंजाब के विकास का पैसा रोक रखा है विपक्ष के राज्यों का पैसा आपने रोक रखा है ये भेदभाव क्यूं कर रहे हैं आप क्यूं कर रहे हैं आप लिखते हैं राज्यों के विकास से देश का विकास है यह आप राज़ों का विकास कर रहे हैं एक-एक करके, टार्गेट करके विपक्षी राज़ों के साथ आप ने भेधभाव करने का काम किया और अंत में कोई मुझे कह रहा था सारे बजट कम किये किये सिक्षा के बजट को भी आपने कम कर दिया मैंने इन लोगों से कहा सिख्षा से इनका कोई लेना देना नहीं है सिख्षा से इनका कोई लेना देना नहीं मानवर क्यों लेना देना नहीं है क्योंकि दिल्ली विश्विद्याले में मनुई स्मृती पढ़ाने जा रहे हैं ये लोग, मनुई स्मृती पढ़ाएंगे कि डलितों के, पिछडों के, जिनको आप शूद्र कहते हैं, अगर वो स्लोक सुन लेंगे तो उनके कान में पारा आप पैसे डालेंगे, ये पढ़ाई आप तर आने जा रहे हैं दिन्ली बजट हिंदुस्तान के ब्यापारियों के खिलाफ है, ये बजट सिर्फ और सिर्फ मोदी जी के मित्रों के लिए बनाए गया है, मित्रों के लिए बनाए गया है, मित्रों के लिए बनाए गया है